Morning. To Sir with Love novel में हम देखने देखा था कि सारे स्टूडेंट्स अपने अपने सब्जेक्ट की रिपोर्ट्स मतलब एक एक सब्जेक्ट की वो रिप्रेजेंटेटिव बन के सब्जेक्ट्स की रिपोर्ट्स पेश कर रहे थे कि उन्होंने क्या सीखा है उस सब्जेक्ट में। अभी लास्ट में हमने देखे थे कि दो स्टूडेंट एक स्केलेटन लेकर आए थे और वो इस स्केलेटन का क्या करने वाले थे वो देखते हैं। When this arrangement had been set up, there was the skeleton hanging from a hook screwed into the top of its skull, gently revolving at the end of a cord. जब ये इन्होंने ये अरेंजमेंट किया तो वहाँ पे एक ढांचा था जिसको एक स्क्रू के ज़रिए उन्होंने वो स्कल के जो स्केलेटन का स्कल था उसके ऊपर में एक स्क्रू के ज़रिए हैंग किया हुआ था, वो लटकाया हुआ था और धीरे धीरे वो उसको आगे बढ़ाते हैं, जो कॉर्ड का आखिरी सिरा है वहाँ तक के। This this was somewhat in the nature of comic relief. <clears throat> ये कुछ एक फ़नी सा सीन लग रहा था। And the school showed its approval by laughing uproariously. और स्कूल ने भी बहुत ज़्यादा मतलब जो ऑडियंस थे तो बहुत ज़्यादा हंस रहे थे वो इसको देख के, बहुत उन्होंने उसका मज़ा लिया। But levity soon evaporated when Furman began to speak. लेकिन जल्द ही ये शोर शराबा जो सब उसकी हंसी उड़ा रहे थे, मजाक उड़ा रहे थे, अप्रोरियसली जो बहुत शोर गुल के साथ में हंसना, शोर मचाना, तो ये जल्द ही सब गायब हो गया जब फरमन ने बोलना शुरू किया। His voice was clear, उसकी आवाज़ बिल्कुल वाज़ेह थी, साफ़ थी, and precise, and he had a strong sense of the dramatic. और बहुत ही प्रिसाइज वो बोल रहा था, एकदम मुंतखब जुमलों में साफ़ वाज़ेह बिल्कुल। और साथ ही उसको एक बहुत ड्रामाई अंदाज में भी वो बात कर रहा था, strong sense of dramatic. Calmly he told them that it was a female skeleton. उसने बहुत ही सुकून से बताया कि ये एक औरत का ढांचा था। जो स्केलेटन इन लोग, ये दो स्टूडेंट्स लेकर आए थे, तो उसने बताया कि ये एक औरत का ढांचा था। कामली ये कितनी वो ड्रामाई अंदाज में बात कर रहे हैं कि पहले वो इत्मीनान से बता रहा है, फिर वो धीरे धीरे आगे बढ़ेगा। देन क्या सस्पेंस है और क्या एक्चुअली वो बताना चाह रहे हैं, देन उसकी आवाज़ में <clears throat> जो उतार चढ़ाव आए ये। So that was a fact and could easily be proved. ये फैक्ट था, ये हकीकत थी कि ये फ़ीमेल का ढांचा था, ये एक औरत का ढांचा था और उसे आसानी से साबित भी किया गया।
But he could not say with any assurance whether she had been Chinese or French or German or Greek. लेकिन इनके सर ने इनको ये तो बताया था कि ये फ़ीमेल का ढांचा है और उसको उन्होंने प्रूफ भी किया था, लेकिन वो ये नहीं बता सके थे कि ये लेडी चाइनीज़ थी या फ्रेंच थी या जर्मन थी या ग्रीक थी। Nor could he say if she had been brown or white or a mixture of both. और ना ही वो ये बता सके कि ये औरत काली थी या गोरी थी या सांवली थी, ये भी वो नहीं बता सके। एंड फ्रॉम that, और उससे ही सेड <laughs> और उसने कहा, और उससे कि वो सर ने ये तो बता दिया था कि ये फीमेल का ढांचा है, प्रूफ भी किया, लेकिन ये नहीं बता सके कि वो चाइनीज़ है कि जर्मन है कि ग्रीक है, और ना ही ये बता सके कि वो काली है या गोरी थी या सांवली थी। तो उससे इसने उन्हें क्या सीखा? He said the class had concluded that basically all people were the same. तो क्लास ने ये नतीजा निकाला, हमारी पूरी क्लास ने ये सीखा कि बुनियादी तौर पर सारे लोग यकसा होते हैं, सेम होते हैं। The trimmings might be different but the foundations were all laid out according to the same blueprint. जो एंड प्रोडक्ट है वो थोड़ा बहुत डिफरेंट हो सकता है, थोड़ा किसी का रंग काला हो सकता है, किसी का रंग गोरा हो सकता है, नाक नक्शे थोड़ा अलग हो सक होता है, लेकिन जो फाउंडेशन होता है, जो बुनियाद होती है, जो ब्लूप्रिंट होता है, ब्लूप्रिंट आप जानते ही होंगे कि किसी चीज़ की जो ओरिजिनल कॉपी होती है उसके लिए हम ब्लूप्रिंट का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। जो डायरेक्ट आप पेन से लिखते हो वो दैट इज़ ओरिजिनल कॉपी, वो ब्लूप्रिंट कहलाती है। तो जो ओरिजिनल के लिए हम ब्लूप्रिंट या इब्तदाई के लिए हम ब्लूप्रिंट का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। तो जो ब्लूप्रिंट होते हैं वो सारे ही इंसानों के सेम होते हैं। फरमन वॉज वंडरफुल, काफ़ी अच्छा इसने कहा फरमन ने। He had them eating out of his hand, यानी कि वो लोग, उसने इतने अच्छे अंदाज में ये बात बताया कि वो लोग अपनी उंगलियां चबाने पे मजबूर हो गए। यानी एक मुहावरा होता है कि हैरत से दांतों तले उंगली दाब ली, बहुत इसमें हो गए। तो उसने इतने अच्छे से बताया, पहले उन लोगों ने ढांचा लेकर आए, फिर धीरे धीरे उसको रिवॉल्व किया, फिर बाद में बताया कि ये फ़ीमेल का ढांचा है, पूरे ड्रामेटिक अंदाज में ये सारी चीज़ें वो बता रहे थे। और फिर बताया कि फ़ीमेल का ढांचा तो प्रूफ भी हो गया है, लेकिन ये जर्मन है कि ग्रीक है कि फ्रेंच है, ये कोई इसको प्रूफ नहीं कर सका, ना कोई ये बता सका है कि ये काला है या गोरा है। और फिर उसके बाद उसका कंक्लूज़न ये निकलता है कि सारे ही इंसानों के ब्लूप्रिंट सेम होते हैं, सबकी फाउंडेशन के बेसिकली सारे इंसान एक जैसे होते हैं।
Miss Dare's contribution was something of an anticlimax after Firman's performance and she seemed to realize it. जो मिस डेयर्स का कंट्रीब्यूशन था वो भी बहुत अच्छा था फरमन्स के परफॉर्मेंस के बाद में <clears throat> और वो महसूस करते हो भी रहा था। She spoke about the problems which all humanity has to face in terms of sickness and disease. फिर उसके बाद में उसने वो सारे मसाइल के बारे में बताया जो सारी दुनिया के लोग या सारी इंसानियत फेस कर रही है, बीमारियाँ हो गई, अमराज हो गए, and of the advantages gained by interchange of knowledge, advice and assistance. और हम जब नॉलेज हासिल करते हैं, एडवाइस लेते हैं, किसी से एडवाइस किसी को एडवाइस देते हैं, किसी को असिस्ट करते हैं, किसी के असिस्टेंट होते हैं, तो ये सारी चीज़ों से क्या फ़ायदा होता है। मतलब कि हम अगर लोग सारे लोग सारी ही दुनिया के मसाइल सेम है, सारी ही दुनिया इन सारे परेशानियों को फेस करती है, लेकिन जब हम एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं, एक दूसरे की हेल्प लेते हैं, एक दूसरे की हेल्प करते हैं, तो हमको कितने फ़ायदे उसके होते हैं। मिस डॉड हिस्ट्री की रिपोर्ट बताने वाली थी। Miss Dodd reported on the period of history the class had studied. Miss Dodd ने हिस्ट्री के बारे में बताया जो क्लास में पढ़ाया गया है उनको। द रिफॉर्मेशन इन इंग्लैंड, जो इंग्लैंड में रिफॉर्मेशन हुआ था, पहले जो बिल्कुल अंधी तकलीद हुआ करती थी वो ख़त्म होके कैसे साइंटिफिक चेंजेस यहाँ पर आए थे। She told of the struggles of man of independent spirit against clerical domination and of their efforts to break from established religious traditions. उसने बताया कि कैसे इंसान को अपना इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस मनवाने के लिए कितनी मेहनत, कितनी मशक्क़त करनी पड़ी। पहले बादशाही हुकूमत थी यहाँ पर इंग्लैंड में, तानाशाही चला करती थी और जो क्लरिकल जो चर्च के चर्च के आला अहदेदार और चर्च के जो लोग होते थे, चर्च के ज़िम्मेदारान, तो उन्हीं की सारी हुकूमत हुआ करती थी। और जो रिलीजियस ट्रेडिशंस का दौर दौरा था, हर चीज़ अब हम सभी जानते हैं कि जो क्रिश्चियन मज़हब है वो ओरिजिनल कुछ और था और उसको बाद में इन लोगों ने बहुत ज़्यादा इसमें चेंजेस लाए, तो डेफ़िनेटली उसमें बहुत सारी गलत चीज़ें भी शामिल हो गई हैं। जैसे हमारे ही पहचान में मेरी बेबी की जो टीचर है वो मैं एक बार हम लोग ऐसी बात कर रहे थे कि सबसे बड़ा सिन क्या होता है, सबसे बड़ा गुनाह क्या होता है। She is Christian, वो क्रिश्चियन है लेडी, तो वो मैंने बताया कि हम लोग ये ये चीज़ों को गुनाह मानते हैं। Then she told कि क्रिश्चियनिटी में सबसे बड़ा गुनाह शिर्क है। मतलब शिर्क मतलब she she used the word शिर्क। I really amazed कि Shirk is a Arabic word and how she is using this and how she know this, but she used shirk word because it is as it is in her Bible and in their Bible. So she used word shirk and she said कि शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है और शिर्क का मतलब होता है टू पार्टिसिपेट, किसी को पार्टिसिपेट करना, किसी को शरीक करना, किसी को साथ में ठहराना। तो खुदा के साथ में किसी को भी पार्टिसिपेट करना या खुदा के साथ में किसी को भी उसके साथ में बताना, ये शिर्क होता है। और क्रिश्चियंस ओरिजिनली ये मानते हैं कि शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है और उसकी कोई माफ़ी नहीं है, उसका कोई रिपेंट नहीं है, ऐसा उनका बिलीफ है। And what they people do, वो ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा मानते हैं, ईसा अलैहिस्सलाम को भी इक्वल टू गॉड मानते हैं। तो ये तो शिर्क ही हुआ ना फिर कि वो उनको पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उनके साथ में उनके साथ में ठहरा रहे। हालांकि जो प्रॉफिट ईसा है या जीसस जिसको बोलते हैं, तो he was an he was a messenger only, he was not a son of God and so. तो कहने का बताने का मतलब ये है कि ओरिजिनली इनका मज़हब कुछ और था, लेकिन इन लोगों ने इसमें बहुत सारे चेंजेस लेकर आए। तो बहुत सारी उसमें गलत चीज़ें भी शामिल हो गई और सारा चर्च के लोगों की ही इजारादारी थी और रिलीजन के नाम पे काफ़ी कुछ गलत चीज़ें हुआ करती थी। सो इंडिपेंडेंट मैन को इंडिपेंडेंटली बहुत स्ट्रगल करना पड़ा इंसानों को। From those early beginnings gradually grew the idea of tolerance for the beliefs and cultures of others. फिर धीरे धीरे टॉलरेंस का आइडिया डेवलप हुआ, जो दूसरे मज़हब के लोगों के बिलीफ और अकायद और उनकी जो यकीन है, उन कल्चर है, उसको भी लोग बर्दाश्त करने लगे। And the now common interest in trying to study understand those cultures. और अभी लोग सारे ही कल्चर्स को, दूसरे कल्चर्स को भी स्टडी करते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं। Denham's report was a bit of shock. फिर हाँ, डेनम पीटी और गेम्स के बारे में रिपोर्ट देने वाला था। He severely criticized the general pattern of PT and games. <clears throat> उसने जो पीटी और गेम्स के जनरल पैटर्न था, जो स्कूल में जिस तरह से पीटी और गेम्स हुआ करते थे, उसको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया। Emphasizing the serious limitations of space, obtaining at the effect of that limitation on their games activities. सबसे पहले तो उसने जो स्पेस है, उसने सारी खामियों का ही जिक्र किया कि जो स्पेस है गेम एक्टिविटीज़ के लिए वो बहुत कम है। He complained that the PT was ill conceived and pointless. उसने बताया कि जो पीटी है वो बहुत ही पॉइंटलेस हुआ करता था। एंड द रूटीन मोनोटोनस, और जो रूटीन है पीटी की वो काफ़ी मोनोटोनस है, बिल्कुल यकसां सी, बोर सी। He could see no advantage in doing it, और वो इसमें कोई भी फ़ायदा नहीं देख सका है। A jolly good game was far better, और एक अच्छा गेम बहुत दूर है। ऐसा कुछ भी दिखाई नहीं देता। Apparently he was voicing the opinions of the of all the boys और ज़ाहिर वो सारे ही लड़कों के लड़कों के ख़याल को आवाज़ दे रहे हैं, सारे ही लड़कों की तरफ से रिप्रेजेंट कर रहा है। For they cheered him loudly जिन्होंने उसे ज़ोर से तालियाँ बजा के चीयर्ड किया। When the reports were over लेकिन जब उसकी रिपोर्ट ख़त्म हुई, उसने पीटी के बारे में उसको रिपोर्ट देना था और उसने आके सिर्फ क्रिटिसाइज़ किया और ये बताया कि पीटी बिल्कुल इल कंसीव्ड एंड पॉइंटलेस है मोनोटोनस रूटीन है और इसका कोई भी फ़ायदा नहीं होता। और ये कि वो सारे ही बॉयज़ की ओपिनियन को अपनी वॉइस दे रहा है और सारे ही लोगों ने उसको चीयर किया। When the reports were over जब दो रिपोर्ट जब रिपोर्ट्स ख़त्म हो गई, सारी रिपोर्ट्स ख़त्म हो गई Denham called two children at random from the audience and asked them to write the name of each teacher including the head on a slip of paper. जब ये रिपोर्ट ख़त्म हो गई तो डेनम ने ही, डेनम जो पीटी के बारे में रिपोर्ट दे रहा था, डेनम ने ही दो बच्चों को बुलाया ऑडियंस में से और कहा कि तुम सारे टीचर्स के नाम लिखो, हेड मिस्ट्रेस के, हेड मास्टर या मिस्ट्रेस हुएवर देयर, हेड के साथ में आप सारे ही टीचर्स के नाम लिखो अलग अलग स्लिप पे, पेपर पे। तो हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे इंशाल्लाह कि उन्होंने इसका क्या किया, क्यों उन्होंने, क्यों डेनम ने बच्चों से नाम लिखवाए थे पेपर्स में और वो उसका क्या करने वाला था। Have a good day.